चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का world affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के current affair डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organization, special day, MCQ day, news of the day and PYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं aman sir wifistudy, so that आप मुझसे कनेक्ट हो सकें। चलिए आज के दिन की शुरुआत 4 April international day of mine awareness जो है आज के दिन किया जाता है। देखिए आप सभी जानते हैं कि माइंस से जो लैंड माइंस हैं उनसे जो सिविलियंस है उनको बहुत सारे नुकसान होते हैं, हेल्थ इशू, सेफ्टी इशू। तो गवर्नमेंट को इसके लिए माइन क्लियरिंग प्रोग्राम्स को अटेन करना चाहिए, तो इसी को प्रमोट किया जाता है। जनरल असेंबली ने 8 दिसंबर 2005 में, जो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली है, उन्होंने 8 दिसंबर 2005 में डिक्लेयर किया था कि 4 अप्रैल को officially international day of mine awareness जो है किया जाएगा और माइन सेक्शन के ऊपर असिस्टेंस जो है दी जाएगी। और इसको ऑब्जर्व करना स्टार्ट किया गया था 4 अप्रैल 2006 से। चलिए पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, रिसेंटली कौन सी कंट्री है जिसने रुपए लॉन्च किया है? देखिए रुपए लॉन्च अनाउंसमेंट पहले भी हो गई थी, लेकिन अभी जो डेलीगेशन आया है नेपाल का उन्होंने इसे कंफर्म कर दिया है। ठीक है, तो इसमें मैं आप बता ही देता हूँ कि नेपाल और इंडिया की क्या क्या टाई अप रिसेंटली हुए हैं। पहला तो 35 किलोमीटर का जो long cross border passenger train services है, जयनगर बिहार से कुर्था नेपाल तक जाएगी, इसको अलाउ कर दिया गया है, ये फ्लैग ऑफ किया गया है, तो ये एक ऑप्शन है, ये आ सकता है। दूसरा एक सोलू कॉरिडोर है 132 kV power transmission line का, ये भी जो है नेपाल में बिल्ड किया गया, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लाइन ऑफ क्रेडिट के अंडर इसे बनाया गया। तीसरा जो इंडिया का रुपे कार्ड है इसको नेपाल में लॉन्च किया गया है। उसके अलावा 4 मेमोरेंडम हुए हैं। और अगर बात करी जाए जो फॉरेन सेक्रेटरी हर्षवर्धन श्रृंगला है, ठीक है, उनके द्वारा बहुत सारी स्टेटमेंट दी गई है सिक्योरिटी, डेवलपमेंट, ट्रेड पे किस किस तरीके के हमने जो है एग्रीमेंट किए हैं, डिफेंस और सिक्योरिटी में ज़्यादा कॉर्पोरेशन हुआ। ठीक है, जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने डेवलप किया है कितना टूरिस्ट विलेज दाल लेक में जो कि श्रीनगर में है, तो ये 5 हैं टूरिस्ट विलेज, मैं आपको इनकी डिटेल बता देता हूँ। जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने जो है 5 टूरिस्ट विलेज जो है दाल लेक श्रीनगर में जो है डिसाइड किया है कि ये डेवलप करेंगे। अब ये जो 5 विलेज है पहले इसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, ये एक तरीके से सैम्पल फ्लोटिंग विलेज का एग्जाम्पल जो है उसको सेट करेगा इंडिया में। टूरिस्ट डेस्टिनेशन है श्रीनगर, डल लेक में फ्लोटिंग विलेज में सब कुछ होता है। तो उसमें विलेज जो है पहला है काचरी मोहल्ला, दूसरा है सोफी मोहल्ला, तीसरा है टिंडा मोहल्ला और उसके अलावा अखून मोहल्ला है, वेजिटेबल मार्केट जो होती है। ठीक है, वैसे भी आपको अगर आप डल लेक जाएंगे तो आपको ये ऑब्जर्व करने को मिलेगा कि जो लेक है उसी पे सब कुछ अवेलेबल है। इवन SBI ने अपना जो ATM है उसे भी सेटअप कर दिया है। तो इसमें जो है 15 डिपार्टमेंट काम करने वाले हैं। फॉरेस्ट हो गया, ठीक है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हो गया, ठीक है, उसके अलावा हॉर्टिकल्चर, हैंडलूम, ये सब डिपार्टमेंट जो है इसमें काम करने वाले हैं।
और अगर देखा जाए तो ये एक तरीके से फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएगी टूरिस्ट को कि वो सब कुछ, इवन अभी जो है एक सीनियर आर्मी की टीम और इवन गवर्नमेंट ऑफिसर जो है ये दाल लेक गए थे फ्लोटिंग विलेज को देखने के लिए किस तरीके का ये जो है सेटअप कर सकते हैं। इससे डेफिनेटली टूरिज्म बढ़ेगा तो अर्निंग बढ़ेगी, पॉवर्टी हरासमेंट जो अनएम्प्लॉयमेंट है श्रीनगर में वो कम होगी। जूनियर स्किल 2021 जो है ये अभी एंड हुआ है और इसमें कितने फैसिलिटेशन मिले हैं, तो ये 60 विनर आए हैं। अब इसका अनाउंसमेंट, ये एडिशन जो किया गया था ना, अब इसका जो सेकंड एडिशन होगा उसका नाम चेंज कर दिया जाएगा। पहली तो इंपॉर्टेंट ये अनाउंसमेंट हुई है, जो सेकंड एडिशन होने वाला ना अभी बोलते हैं जूनियर स्किल कॉम्पिटिशन, ठीक है, और बाद में जो है नेक्स्ट एडिशन में बोला जाएगा इसे इंडिया स्किल जूनियर कॉम्पिटिशन, और इसका नया लोगो भी अनवील किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसमें जितने भी स्किल स्टूडेंट्स हैं, चिल्ड्रंस हैं, वो सब पार्टिसिपेट करते हैं। अभी जो ये पार्टिसिपेशन हुआ था इसमें फर्स्ट टाइम ये कंट्री में हुआ था, फर्स्ट एडिशन था, दिल्ली में इसे ऑर्गेनाइज किया गया था और 60 विनर्स इसमें जो हैं जिनको कैश प्राइज, सर्टिफिकेट, मेडल्स मिले हैं। एडिशनल जो secretary in ministry of skill development है अतुल कुमार तिवारी, इनके द्वारा फेलिसिटेशन जो है किया गया था विनर्स का। और ध्यान रखिएगा कि जो इसमें गोल्ड मेडलिस्ट हैं, जो गोल्ड विनर हैं, उनको आने वाले शंघाई में जो कंपटीशन होने वाला है वर्ल्ड स्किल कंपटीशन, उसमें जाने का मौका मिलने वाला है। तो ये एक अल्टीमेट रिकॉग्निशन है स्किल्स चिल्ड्रंस को, जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी का हिस्सा भी है कि स्टूडेंट्स को जो है स्किल डेवलप करने के बहुत सारे अवसर मिलने चाहिए। चलिए देखिए रिसेंटली कौन सी कंट्री जिसने nation wide social media blackout किया है। अब देखिए इमरजेंसी लग चुकी है श्रीलंका में, अब उसके बाद सोशल मीडिया ब्लैकआउट भी किया, लेकिन यहाँ पे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट जो हैं थोड़ा सा कड़ी निंदा कर रहे हैं श्रीलंका की। चलिए जानते हैं, आप सभी जानते हैं कि श्रीलंका में इम्पोज किया गया था पहले इमरजेंसी, अब सोशल मीडिया ब्लैकआउट किया गया है कि कुछ भी जो है प्लेटफॉर्म चलेगा नहीं, जो कि सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है इकोनॉमिक क्राइसिस की वजह से ऐसा है। लेकिन एक जो आप सभी जानते हैं इनडायरेक्ट सोर्स है VPN services, इसको यूज़ करके श्रीलंका में चलाया जा रहा है जो भी प्लेटफॉर्म अवेलेबल है, ठीक है। और उसके अलावा कर्फ्यू भी लगाया गया है ना इकोनॉमिक क्राइसिस के चलते श्रीलंकन गवर्नमेंट के द्वारा। और जो लंदन बेस्ड एक राइट वॉचडॉग है, इनके द्वारा ये कहा गया कि श्रीलंकन गवर्नमेंट चाहे इमरजेंसी लगा लें आइलैंड में, लेकिन पब्लिक सिक्योरिटी के नाम पे जो है ह्यूमन राइट वायलेशन नहीं होना चाहिए। चलिए देखिए केजरीवाल जो हैं आम आदमी पार्टी के और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर, वो जो है कैंपेन में अब कहाँ पे गए हैं, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि देखिए एक दिल्ली हो गया, एक पंजाब हो गया, and now they are shifting to Gujarat also to be a national party in consideration. है तो है, लेकिन कंसिडरेशन जो है तब होती है जब बहुत सारी स्टेट्स में जीत जाते हैं, ठीक है। अदरवाइज it's national party ना। एक और देखिए दिल्ली जो चीफ मिनिस्टर हैं ये, और अभी जो भगवत मान पंजाब के चीफ मिनिस्टर बने, इन दोनों ने अभी विजिट किया है गुजरात अहमदाबाद सिटी में। जो ये इसमें इनकी लोकेशन जहाँ पे इन्होंने विजिट किया था साबरमती आश्रम है, ठीक है, वहाँ पे इन्होंने विजिट किया था। इवेंट जो है 2 दिन का विजिट रहा इनका। और ये ठीक है दिसंबर में जो अभी इलेक्शन होने वाले हैं उसके लिए जो है एक तरीके से प्रोपोगंडा कह सकते हैं। देखिए रिसेंटली कौन सी कंट्री जिसने सप्लाई किया rice diesel to Sri Lanka? Obviously India. India ने जितनी श्रीलंका की मदद करी है अभी कोई कंट्री कर भी नहीं सकता है। जैसे क्राइसिस आया उसमें इंडिया ने अभी डिलीवर किया 40,000 MT diesel Sri Lanka को। और अगर हम इन ऑल देखें तो जो इंडिया ने 500 million oil line of credit भी एक्सटेंड किया श्रीलंका को, ठीक है। और इतना MT fuel जो है आइलैंड को, ठीक है, लास्ट 50 डेज़ में, ठीक है, ये सप्लाई कर चुके हैं इंडिया, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है, तो ये ऐसी चीज़ें हेल्प की जा रही है इंडिया की तरफ से, लेकिन लाइन ऑफ क्रेडिट के थ्रू की जा रही है, उसमें थोड़ा बहुत क्रेडिट अमाउंट रहता है। चलिए देखिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है ये, which of the following join the elite of 100 billion club dollar. तो ये हमारे भारत के सबसे रिच व्यक्ति हैं गौतम अदानी, जिन्होंने आने वाले अभी जो 2 साल गए हैं उसी में ये सब अचीव किया है। Let's see कि क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। देखिए अभी ब्लूमबर्ग रिपोर्ट आई थी, इसमें जो है टॉप 10 जो रिचेस्ट पर्सन जो कि 100 बिलियन क्लब को क्रॉस कर चुके हैं, आ चुके हैं, उसमें उनके नाम है। तो ये 10th number पे है, he is on the 10th number, ठीक है, जो लिस्ट आई है, है ना। और इसके लिए इन्होंने 2.44 जो है बिलियन डॉलर इतना अमाउंट जो है गेन किया, सो that कि ये 100 बिलियन की कैटेगरी में आ पाए डॉलर्स में। उसमें बहुत सारे फेमस लोग हैं, वॉरेन बफेट, टेस्ला के CEO, Elon Musk, Amazon जो चीफ पहले थे, ठीक है, जेफ बेजोस, उसके अलावा मार्क जुकरबर्ग एंड ऑल जितने भी हैं सब, उसमें सिर्फ इंडियन यही है, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, है ना। तो लास्ट 2 सालों में इन्होंने जो ग्रीन एनर्जी पे शिफ्ट किया है, इसकी वजह से जो है ये अचीव कर पाए हैं। जो ग्रीन एनर्जी का शिफ्ट है, इसका बेनिफिट पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो है अदानी को मिला है, गौतम अदानी को मिला है। चलिए देखिए रिसेंटली कौन सी कंट्री जिसने सरपास किया जापान के रियल जीडीपी पर कैपिटा को, तो ये साउथ कोरिया ने सरपास किया। देखिए इस समय कुछ एजम्पशन है, देखिए 2018 में ही एक आंकड़ा दे दिया गया था कि जियो इकोनॉमिक इवेंट के अंडर जो है साउथ कोरिया ने real GDP per capita surpass कर दिया जापान का। 2026 तक आईएमएफ का जो है आंकड़ा है फंड प्रोजेक्ट के अंडर, ठीक है, 12% अहेड होगा जापान के साउथ कोरिया। तो ये प्रोडक्टिविटी की वजह से है जो साउथ कोरिया इतना कर पा रहा है। इसकी प्रोडक्टिविटी जो है 71% है यूएसए के लेवल की, जो यूएसए की 1997 में थी। तो एक ह्यूज है क्योंकि प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। साउथ कोरिया लोकेशन जो है आप ध्यान रखिएगा, साउथ कोरिया की जो कैपिटल है वो सियोल है, और लोकेशन देखिए तो ये वेस्टर्न बॉर्डर से येलो सी से कनेक्टेड है, ईस्टर्न बॉर्डर से जिस सी ऑफ जापान से कनेक्टेड है। 51 मिलियन के अराउंड की इनकी पॉपुलेशन है, जो जिसमें जो इनकी कैपिटल है ये 5th largest metropolitan city है पूरी दुनिया में। चलिए देखिए क्विक पॉइंट, रिसेंटली कौन सी स्टेट है जिसके सीएम ने श्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी टेम्पल जदाद्री में इसे इनॉग्रेट किया है, तो तेलंगाना। तो उसके अलावा जो है कौन से देश ने कहा है कि ये दोबारा हिंदू स्टेट डिक्लेयर हो सकते हैं, तो नेपाल। उसके अलावा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज है उससे मिलिट्री इक्विपमेंट कितने करोड़ के जो है प्रोक्योर करने का कहा है, तो 5 लाख करोड़ का। कल मैंने एक सवाल पूछा था चेंजिंग इंडिया किसकी किताब है, तो ये रिया सिंह के द्वारा बिल्कुल सही आंसर मनमोहन सिंह जी। क्षत्रिय जो आज का सवाल है, ट्रेडिशनल हिंदू क्लासिकल डांस है, ये कौन सी स्टेट का डांस है, आप एक बार कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताएं। डेली बेसिस पे इस वीडियो को देखें 6 AM पर। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें थोड़ा आप मुझसे कनेक्ट हो सके और आपको वीडियो डेली मिल सके। रिपोर्ट एंड विन का ऑप्शन यूटिलाइज करिए। ध्यान रखिए जैसे अभी शुरुआत है आपके मंथ की और इस मंथ में आप नए बैचेस को ज्वाइन कर सकते हो। जैसे आप एक नया कोर्स ले सकते हो, विजुअली कंटेंट जो आपको बढ़िया बेहतरीन कंटेंट है वो आप ले सकते हो। सब्सक्रिप्शन अनलिमिटेड होता है, तो अगर आप एक बार ही कोर्स लेते हैं तो उस पर आपको सब कुछ अवेलेबल होता है, सारे टीचर्स। जैसे कोई भी कोर्स ज्वाइन करें, लाइव अमन कोड से अपने डिस्काउंट ज़रूर लें, ठीक है। कोड लाइव अमन रहेगा, अगर आप ये कोड इधर लाइव अमन लगा रहे हैं तो डेफिनेटली आपका जो है डिस्काउंट आएगा, ठीक है, और आपको बेनिफिट होगा। तो यूटिलाइज़ करिए, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching.